तैयारी करें कठोर परिश्रम की, संभावना रहेगी गलती होने की। जीवन का उत्तरार्ध अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। जो जीवन के अंतिम क्षणों में सुखी, वही वास्तव में सुखी, ऐसा कहा जा सकता है। वर्तमान में जीना अच्छी बात है, लेकिन कहीं न कहीं अपने भविष्य को सुरक्षित करना आवश्यक होता है। इस बात को कन्या राशि के जातकों ने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अगस्त 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। आज हम कन्या राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ। वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात, हम विभिन्न दृष्टियों से ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा ये आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है ये बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। ग्रहों में सबसे बुद्धिमान बुधदेव आपके राशि स्वामी है। बुद्धि से बात करना, उचित समय पर उचित बात बोलना, लोगों को जोड़ना, ये सभी गुण आपकी राशि में प्राकृतिक रूप से होते हैं। स्वच्छता में रुचि और कर्तव्य पूर्ति क्या होती है, ये बात कन्या जातकों को अच्छे से पता होती है। इतना सब कुछ होते हुए भी व्यक्तित्व की दृष्टि से ये अगस्त महीना आपके लिए थोड़ा कठिन रहेगा। आपके राशि स्वामी की यात्रा महीने की शुरुआत में व्यय स्थान से शुरू है, उसके बाद वक्री होकर आपके लाभ स्थान में प्रवेश करेंगे। ऐसे काल में अनुचित निर्णय लेने की संभावना अधिक होती है, क्योंकि बुध निर्णय लेने वाला ग्रह माना जाता है। निर्णय क्षमता गलत होने से कई चीज़ों में गलती होती है, इसीलिए उस दृष्टि से उचित ध्यान रखें। किसी भी निर्णय को लेने से पहले एक बार नहीं, दो बार, तीन बार विचार करें, यह सलाह आपको दी जाती है। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो कन्या राशि के लिए शुक्रदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। वे आपके धनेश है। शुक्रदेव इस काल में आपके व्यय स्थान में विराजमान है।
उसके बाद वे आपकी राशि में प्रवेश कर नीच अवस्था को प्राप्त होंगे, जिस कारण धन प्राप्ति के लिए बड़ा परिश्रम करना पड़ेगा, उसके लिए खर्च भी करना पड़ेगा, अर्थात उससे आपको लाभ भी प्राप्त होगा। शुक्रदेव नीच अवस्था प्राप्त करने वाले हैं, लेकिन उन पर गुरुदेव की शुभ दृष्टि होने के कारण आपको सकारात्मक लाभ प्राप्त होगा। परिवार में किसी शुभ कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। धन लाभ होना, उचित बचत होना, ये दो अलग चीज़ें हैं। आपके लिए दोनों चीज़ें हो सकती है। इस काल का पूरा उपयोग करें। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो कन्या राशि के लिए मंगल देव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके तृतीयेश है। कन्या जातक इस काल में लगातार कार्यरत रहेंगे, क्योंकि आपके तृतीयेश मंगल देव भाग्य स्थान में गुरुदेव के साथ विराजमान है। अर्थात मार्गदर्शक गुरु और सेनापति मंगलदेव का गठबंधन होने के कारण आप बड़ा परिश्रम करने वाले हैं। इस गठबंधन की दृष्टि से आपके परिश्रम स्थान पर है, उससे आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। विशेष बात है कि कन्या राशि के परिश्रम स्थान पर शनि, गुरु और मंगल ऐसे सभी महत्वपूर्ण ग्रहों की एक ही समय पर दृष्टि है। इसके अलावा राहु की भी दृष्टि है, जिस कारण आपके कुंडली का तृतीय स्थान इस महीने विशेष प्रबल होने वाला है। इस काल का पूरा लाभ उठाइए। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातकों के लिए ये महीना लाभकारी है, ऐसा हम कह नहीं सकते, क्योंकि वास्तु और वाहन के शुभ योग इस महीने आपके लिए नहीं है, जिस कारण इस काल में आप किसी भी प्रकार की जल्दबाजी ना करें। ये काल उसके लिए कतई उचित कहा नहीं जा सकता। घर की सुख शांति विचलित हो सकती है। घर के हर सदस्य की मांग थोड़ी अलग रहेगी, जिन्हें पूरा करना आपके लिए कठिन रहेगा, अर्थात जिस कारण घर के सदस्य नाराज भी हो सकते हैं, इसलिए उस दृष्टि से उचित ध्यान रखें, ये सलाह दी जाती है। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो फार्मेसी क्षेत्र में पढ़ाई करने वाले कन्या जातकों के लिए ये काल अत्यंत शुभ कहा जा सकता है। तो अकाउंटेंसी, सीए क्षेत्र के विद्यार्थी भी बड़ी उन्नति कर सकते हैं। आप उच्च शिक्षा में हो, प्राथमिक शिक्षा में हो, तो पढ़ाई में आपकी उन्नति हो सकती है। इस काम में आपको इष्टदेव से सहयोग मिलेगा, इसलिए इस काल का सदुपयोग करें। पढ़ाई में होने वाली उन्नति दीर्घकाल तक लाभ देती है, इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में ले।
उपवर वधुवरों के लिए आयोजित विवाह जुड़ने के योग निर्माण हुए हैं, उस दृष्टि से अधिक प्रयास करें, अवश्य सफल हो, हो सकते हैं। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातकों के लिए ये महीना थोड़ा परेशानी का कहा जा सकता है, क्योंकि इस महीने स्वास्थ्य की कुछ समस्या निर्माण हो सकती है, मेडिकल पर कुछ खर्च हो सकता है, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखना आवश्यक रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा। शत्रु स्वयं पीछे हट जाएंगे। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो तो उसमें सफलता मिलने की संभावना बढ़ने वाली है, इसीलिए उस दृष्टि से अधिक प्रयास करने चाहिए, उसमें आपको अवश्य सफलता मिलेगी। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो नौकरी करने वाले कन्या जातकों के लिए ये काल बड़ी प्रगति का कहा जा सकता है। व्यावसायिक जातकों के लिए ये काल सफलता एवं भाग्यकारी कहा जा सकता है। महत्वपूर्ण बात है कि काम से प्राप्त होने वाला समाधान इस काल में आपको भरपूर मिलेगा। लाभ भले ही उस तुलना में सामान्य हो, लेकिन काम का समाधान अवश्य मिलेगा, जो बड़ा आवश्यक होता है, क्योंकि उससे अधिक अच्छा काम करने की प्रेरणा मिलती है। इसलिए इस काल का पूरा लाभ उठाइए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं। मुख्य रूप से कहा जाए तो सभी ग्रहों में सबसे अधिक शुभ ग्रह गुरुदेव आपके भाग्य स्थान में विराजमान है, जिस कारण आपका भाग्य अत्यंत प्रबल हुआ है। विशेष बात है कि वे मंगलदेव के साथ विराजमान है। यह बड़ा शुभ संकेत कहा जा सकता है। इसके अलावा षष्ठेश शनिदेव षष्ठ स्थान में विराजमान है, वे आपके लिए योग कारक है। महत्वपूर्ण बात है कि कुंडली का षष्ठ स्थान शनिदेव को विशेष रूप से अच्छा लगता है, क्योंकि वह उपचय स्थान होता है, वहाँ से विकास होता है, समृद्धि होती है। ऐसे षष्ठ स्थान के स्वामी शनिदेव षष्ठ स्थान में विराजमान होने के कारण आपके लिए ये काल अत्यंत शुभ रहेगा। लेकिन उसके साथ ही खर्च और यात्रा के कई योग आपके लिए निर्माण होने वाले हैं। संक्षेप में ऐसे कई शुभ संकेत इस काल में आपके लिए निर्माण हुए हैं, उनसे आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातक इस महीने बड़े कर्म प्रधान रहेंगे, बड़ा परिश्रम करेंगे। संभावना है कि आपका कोई निर्णय गलत हो सकता है, जिस कारण व्यावसायिक कन्या जातकों ने कोई भी निर्णय सोच समझ कर लेना चाहिए। साथ ही निर्णय लेने के बाद उस पर दृढ़ रहकर कार्य करना चाहिए, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातकों के लिए ये महीना बड़े लाभ का कहा जा सकता है। उसमें भी महीने का प्रथम पखवाड़ा आपके लिए लाभकारी रहेगा तो दूसरे पखवाड़े में लाभ का प्रमाण उस तुलना में सामान्य रहेगा। लाभ के कई अवसर इस समय काल में आपके लिए निर्माण होंगे, इसलिए इस काल का पूरा उपयोग करें, अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो आपके व्यय स्थान में बुध और शुक्र का गठबंधन हुआ है। प्रथम तीन सप्ताह यह गठबंधन बना रहेगा, जिस कारण कई सकारात्मक चीज़ों के लिए आप खर्च करने वाले हैं। उच्च शिक्षा के लिए, व्यक्तित्व के विकास के लिए, पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए, यात्रा के लिए, ऐसे विभिन्न कारणों से आप खर्च करने वाले हैं। इसलिए वैसी मानसिकता पहले से ही बना ले, ये सलाह दी जाती है। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से कन्या जातकों के लिए पाँच, पंद्रह और तेईस ये दिन शुभदायक एवं शुभ रहेंगे। एक, बारह, इक्कीस ये दिन अशुभ तथा तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो यह मानसिकता पहले से ही बनानी होगी और आगे बढ़ना होगा। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार अगस्त महीने का विचार करें तो शनिदेव का वक्री गोचर शुरू है, जिस कारण इस काल में उनका बल बढ़ा हुआ है। ऐसी स्थिति में शनिदेव के मंत्र लाभकारी होते हैं, इसलिए मैं राशि के अनुसार शनिदेव के कुछ मंत्र देने वाली हूँ। आप हर रोज उनका जाप करें। उस अनुसार कन्या जातकों के लिए ओम खद्योताय नमः, ओम मंदाय नमः, ओम मंदचेष्टाय नमः, ये मंत्र दिए जा रहे हैं, उसके शुभ प्रभाव प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए अगस्त 2024 कैसा रहेगा ये समझाने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च मिलेंगे। ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो उसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। हर हर ज्योतिष, घर घर ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।